नमस्ति दोस्तों, गुरुणी के पेज़ पर आप सब का फेसे में स्वागत करती हो, आज हम स्वासे सबंदित जानकारी में बात करेंगे आधा शीशी याने की माइग्रेन के दर्थ से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है दोस्तों, माइग्रेन एक विशिश प्रकार का सीधर है, यह दर्थ आम तोर पर कान में या आप के पीछे होता है, यह कुछ लोगों को अपने देखने के क्षम तक होने का कारण भी बनता है, यह एक आनोवनशिक बिमारी है जो खाने, जलवायू परिवर्तन, तनाव या यह तक कि अधिक तेर तक सोने के कारण भी हो सकती है, बायो फीडबेक, योग, एक्यूपंचर और नियमित व्यायाम से माइग्रेन को दूर करने में मदद मिल सकती है, माइग्रेन से बचने के लिए सीधत के कारणों से बचना चाहिए, इन कारणों में तेच गाने के साथ-सा और तुलसी का रस सुंगने और नाक में डालने से माईगरेन और सीदर्च से राहत मिलती है। लैसुन की कलियों को खोपरी पर लगाने से माईगरेन ठीक हो जाता है। ठंडे पानी में अंगुर और धनिया भिगो कर पीने से आधा शीशी ठीक हो जाती है। हिंग को पानी में मिलाकर नाक में थोड़ी बुन डालने से माईगरेन का दर्ध कम होता है। अद्रक को पानी में गिसकर माथे पर रगरने से माईगरेन ठीक हो जाता है। दूद में गी मिलाकर पीने से माईगरेन और सीदर्ध से राहत मिलती है। सुर्योदई से पहले गर्म, ताचा और शुद्दगी से बनी हुई जले भी खाने से माईगरेन ठीक हो जाता है सीर्दत होने पर माध्य पर शुद्दगी मलने से सीर्दत कम हो जाता है आवला पावडर, चीनी और गी समन मातरा में लेकर खाने से सीर दत से राहत मिलती है एक कप पानी में एक चमच हल्दी डालकर उसे उबालकर इसका रस निकालकर पीने से या उसकी बाफ लेने से सीर दत से राहत मिलती है अद्रक को ठंडे दूद में गिस कर उस दूद की 3-4 बूंद नाक में डालने से माइगरेन ठीक हुचाता है आदा चमच निम्बू का रस और आदा चमच तुलसी का रस मिला कर पिने से सीर दद से छुटकारा मिलता है अगर आपकी सीर में दद हो रहा है तो आप तुलसी के पतो और अगर बती को रगड़ कर सीर पर लगाने से तुरंत सीर दद से छुटकारा पा सकते है नारिल पानी पिने से माइगरेन और सीर दद से राहत मिलती है लोंग का तेल रगडने से सीर्दत से राहत मिलती है खोपड़ी पर लोंग और तंबाकु के पतों को रगड कर उसका लेब माथे पर लगाने से माईग्रेन से राहत मिलती है गुनगुने पानी में नमक डाल कर दोनों पेरों को पानी में रखे इससे 15 मिनिट में सीर दट ठीक हो जाता है काली मीज को शुदगी में गिसकर नाक में टपकाने से माइगरेन ठीक हो जाता है किसी भी सीर दट से चुटकारा पाने के लिए चीप पर एक चुटकी नमक डाले और 10 मिनिट के बाद एक गिलास पानी पीए इससे सीर्दत कम होता है तो दोस्तों अभी हमने बात की कि सीर्दत याने की आदाशिशी के दर से कैसे छुपकारा पाया जाए दोस्तों यदि आपको हमारी यह बात पसंदाई हो तो इस पेज को जरू से सब्सक्राइब करें और साथ में लाइक, कमेंट और शेयर करना प्लीज ना भूले ऐसी ही बहुत सारी बातों के साथ हम आप से फ्रीज से मिलते रहेंगे जहीन